अगर कोई एक जॉन्रा हमारी दिलो दिमाग में छप जाती है तो कोई और जॉन्रा देखने का मन्हीं नहीं करता देखेंगे तो इसी टाइप और इसी कॉंसेप्ट का तो आज के रिब्यू में हम ऐसे ही टॉप सेवन अब तक की सबसे बेहतरिन लाइक गेम अब थ्रोन जैसी हिस्टोरिकल वार ड्रामा सीरीज लाएं हैं तो आज आएसे ही टॉप क्वैलिटी कॉंटेंट लाएं हैं और खुशी की बात है इसके बोनस सीरीज जो हमेशा की तरह नेक्स लेबल की होंगी जिसे आप चाहकर भी मिस मत करिएगा बस आपसे हमेशा एक ही रिक्वेस्ट रहा है आप लोगों से आप लोग वीडियो दे नमबर फाइब की सीरीज अगर आप एक सिंपल सी स्टोरी के साथ एक मिशन कम्प्लीट करना चाहते हैं तो ये सीरीज को एक त्राय दे साकते हैं 2020 की नेटफ्लिक्स की तरफ से ड्रमा एडवेंचर सीजन वन उनली 6 एपिसोड के साथ दा लेटर फॉर्दा इस तरह से ये स सीरी अपने मिशन को कंप्लीट कर पाता है आखिर उस लेटर में ऐसा क्या है जो पूरी दुनिया को बचा सकता है सीरीज बच्चों को नजर में रखके बनाया गया है जिसके वजह से ये सीरीज बच्चों के लिए वन आउटा बेस्ट हो सकता है बस ज्यादा नमबर फोर की सीरीज कुछ हट कर यूनिक एंट फ्रेस स्टोरी लाइन और दिमाग सुन कर देने वाली मिस्टरी के साथ 2014 की 5 सीजन वार ड्रामा के साथ आउटलेंडर सीरीज वार ड्रामा होने के बावजूद भी सीरीज की स्टोरी इंट्रेस्टिंग और यूनिक रखने की कोसिस की गई है सीरीज की स्टोरी वल्ड वार टू के दौरान रह चुकी नर्स पे फोकस्ट है कहानी का ट्विस्ट अब आता है जब क्लेई एकदम से 1743 की मिस्टिर प्राब्लम को फेस करना पड़ता है जो ये सीरीज आपको आउटस्टैंडिंग तरीके से दिखाती है ऐसी सीरीज को मिस्ट मत करिएगा इस सीरीज को इंगलिस में नेट्फिक्स पर देख सकते है नंबर ठीरी से पहले बोनस नंबर बन की सीरीज अगर आप पार्स आप द और सीजन के साथ ब्लैक से लिए नंबर ठीरी की सीरीज एपिक बेटल वार एपिक स्टोरी लाइन एपिक इमोशन माइंड ब्लॉइंग सिनोमेटोग्राफी के साथ 2010 की वार ड्रामा ठीरी सीजन टोटल 33 एपिसोड के साथ स्पार्टर सीरीज की स्टोरी एक वारियर अपनी और अपनी लोगों की आजादी पाने के लिए पूरी रोमन अंपायर से लड़ जाता है सीरीज की सबसे खास बात है इसके बेटल सीक्वेंस इसके ब्यूटिफुल स्टोरी टेलिंग और उपर से सारे कैरेक्टर की माइंड ब्लॉइंग एपिं सिध्धा आपके दिल में छप जाएगी जिसके बज़ा से आप एक एक कैरेक्टर से इमोशना लेबल पर कनेक्ट पाते हो अगर आप 300 जैसी मास्टरपीस मुवी के एक्सन एपिक सिनोमेटोग्राफिक के फैन है तो ये सीरीज आपके लिए उस लेवल का एक्सिरियन्स कराएगी बस खटकेगी तो इसके इंग्लिस में होना लेकिन फिर भी एगर आप सीरीज से कनेक्ट हो जाते हैं तो ये सीरीज आपकी फेबरेट लिस्ट में एड़ हो जाएगी इस सीरीज को एक ट्राइब दीजे एनेजन प्राइंग वीडियो पे इंग्लिस में अवेलेबल है नमबर टू की सीरीज वैकिंग फैन के बीच ये सीरीज इतनी पॉपुलर है कि वैकिंग फैरस वर्जन के भी नाम से जाना जाता है स्टोरी तो सीमिलर नहीं कहेंगे पर मिलता जुलता जरूर कहेंगे या फिर वैकिंग का दूसरा पहलू अगर आप वैकिंग सीरीज को देखके खतम कर चुके हैं तो उसके बाद ये सीरीज आप देखिए आपको उस लेबल का एक्सपिरियंस कराएगी 2015 की नेट्फिक्स पे अवेलेवल है हिस्टोरिकल वार ट्रामा के सब दा लास्ट किंगडम सीरीज की स्टोरी सिंपल वे में बताए तो लीट कैरेक्टर और थुरूजी से अपना किंगडम हासिल करना है इस जर्नी में उन्हें किन किन प्राबलम को फेस करना पड़ता है कि इस हद तक जाता है ये सब इतने ब्यूटिफुल तरीके से हमारे सामने रखा है कि एक सीजन के बाद आपको दूसरा सीजन स्टार्ट करना ही पड़ता है फिर तीसरा फिर चौथा इस सीरीज के 4 सीजन देखने के बाद आप बेशाबी से इसके 5 सीजन के लिए इंतजार करोगे इस लेवल का आपको सस्पेंट छोड़का जाती है सीरीज सीजन 1 एंट 2 इंग्लीज में नेट्फिक्स पर अभे लेवल और 3 और 4 हिंदी डबिंग के साथ आप देख सकते हैं नमबर 1 से पहले बोनस नमबर 2 की सीरीज को इंटोडेक्शन की जवरत नहीं क्योंकि अब तक की सबसे पेस्ट और पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली सीरीज अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आप दुनिया की सबसे बेस सीरीज को मिस कर रहे हैं अंदाजा लगा लिजे की किस लेवल का होगा 2011 से अब तक टोटल 8 सीजन वार ड्रामा के साथ गेम आप थ्रोन जैसे कि हम आपको शुरू में ही बताया इस सीरीज को इंटोड़क्शन की ज़रत नहीं बस देख डालिए इस सीरीज को नमबर वन की सीरीज अगर कोई गेम आप थ्रोन जैसी सीरीज को टक कर दे सकता है तो वो है नमबर वन की सीरीज गेम आप थ्रोन के बाद सबसे ज़्यादा पसंद किये जाने वाला सीरीज टोटल 5 सीजन वार ड्रामा के साथ वाइकिंग वाइकिंग का मतलब ही होता है Lutera शीरिस की स्टोरी इसी पे बेजड है ये लोग जहां भी जाते हैं जिस देश को ढुणते हैं वहाँ से कुछ ना कुछ लूट कर ले आते हैं जिस तरह से हम इस सीरिस की सींपल स्टोरी बता रहे हैं उससे कई ज़्यादा impactful series है वो character की acting वो twist and turn बड़े बड़े वो war sequence एकदम किसी फेबरिक character की मौद आपको ये series emotional level पर hit करेगी आपके दिमाग में घुज जाएगी बात करे negative point की तो season 1 character development के लिए समय लेती है अगर आप patience रखकर देखिए तो ये series game of throne की जगा लेता की है और दूसरी बात मेरी मानिये तो season 6 देखिएगा ही मच सारे character भी खर गए हैं बाकी 1 to 5 season आपको highest level का experience करागी series strictly 18 plus है इसे आप हिंदी में देख सकते हैं ऐसे ही quality content के लिए हमारा channel को subscribe जरूर करिएगा इसे हाँ जहाँ कराँ तो ये री दोड़ कर सकते हैं